तो आइए देखते हैं ऐसे कौन-कौन से समायोजन होते हैं जो हम इस अध्याय में देखेंगे। दूसरी महत्वपूर्ण बात, एक्चुअली ये समायोजन यानी एडजस्टमेंट, क्योंकि इनको हम कहते हैं, तो वास्तव में ये कुछ इस तरह से एडजस्ट किए जाते हैं कि कहीं से हमको निकालना है, कहीं पर उसको डालना है, यानी कहीं से हमको इन एडजस्टमेंट को लेस करना है, कहीं पे उसको ऐड करना है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि ये जो एडजस्टमेंट होते हैं कुछ ऐसे होते हैं जिनकी प्रविष्टियां हम कम से कम दो जगह करते हैं। हमारे पास व्यापार खाता है, लाभ हानि खाता है और चिट्ठा है। इन समायोजनों को कहीं पर हम जोड़ेंगे, कहीं घटाएंगे। इसके नियम क्या है, इनको याद करने के बजाय हम समझें कि इनके सिद्धांत क्या हैं, क्यों हमने कहीं पर इनको प्लस किया, क्यों हमने कहीं पर इनको माइनस किया। तो आइए देखते हैं इस अध्याय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण समायोजनों के बारे में। सबसे पहला समायोजन अंतिम स्टॉक, अंतिम रहतिया। जैसे कि इस अध्याय के प्रारंभ में ही आपने जाना कि क्या होता है अंतिम रहतिया। वर्ष के अंत में बिना बिका हुआ माल जो हमारी फर्म में बच गया। एक व्यापारी या तो माल को बनाकर बेचता है या कहीं से खरीद कर उसका रूप परिवर्तन करके बेचता है। यानी जो निर्मित माल किसी वित्तीय वर्ष के अंत में बच जाता है, हो सकता है उस व्यापारी का वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से 31 मार्च हो, या हो सकता है किसी व्यापारी का वित्तीय वर्ष 1 जनवरी से 31 दिसंबर हो। दोनों ही कंडीशन में वित्तीय वर्ष का अंत यानी कि 31 मार्च या 31 दिसंबर को जो भी माल यानी कि निर्मित माल बिकने से रह गया, वो माल, वो स्टॉक उस फर्म के लिए क्लोजिंग स्टॉक यानी कि अंतिम रहतिया कहलाता है। अब हम बात करें इसके समायोजन की यानी कि एडजस्टमेंट की, तो यहाँ पर आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात, अगर ये क्लोजिंग स्टॉक यानी कि अंतिम रहतिया ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया गया है तो ऐसी कंडीशन में आपको इसकी एंट्री केवल ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में करनी है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, अगर यही अंतिम रहतिया या क्लोजिंग स्टॉक एडजस्टमेंट यानी कि समायोजन के अंतर्गत दिया गया है, तो जाहिर सी बात है क्योंकि ये समायोजन है तो इसको हमको कहीं ना कहीं दो जगह एडजस्ट करना है।
तो इसको पहली बात तो हम व्यापार खाते यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखेंगे। और दूसरी बात, क्योंकि ये स्टॉक है, बचा हुआ माल है हमारे पास रखा हुआ है, यानी कहीं ना कहीं एक संपत्ति की तरह है, तो इसको हम अपने बैलेंस शीट यानी कि स्थिति विवरण में संपत्ति की ओर अंतिम स्टॉक मानकर लिखेंगे। इन दो समायोजनों का ध्यान रखना है आपको। दूसरा समायोजन अदत्त व्यय, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। इसकी मीनिंग जान लें हम सबसे पहले। आउटस्टैंडिंग अदत्त, हमने सेवाएं प्राप्त कर ली है लेकिन अभी तक पेमेंट हमने नहीं किया है। किसी मैनेजर से हमने उसकी सेवाएं प्राप्त कर ली है लेकिन कमीशन अभी तक उसको नहीं दिया, अदत्त कमीशन। किसी के भवन का प्रयोग हमने कर लिया है लेकिन किराया अभी तक पेंडिंग है, सरल शब्दों में हम कहें, यानी अदत्त किराया। किसी कर्मचारी से हमने उसकी सेवाएं प्राप्त कर ली लेकिन अभी तक हमने उसको वेतन नहीं दिया, यानी अदत्त वेतन। कहीं ना कहीं ये हमारे लिए लायबिलिटी है, हमारा दायित्व है, हमने सेवाएं प्राप्त की है तो हमको उसको पेमेंट कर देना चाहिए, यानी ये है हमारे लिए लायबिलिटी। आइए देखते हैं हम इसको एडजस्ट कैसे करेंगे। अदत्त व्यय को संबंधित व्यय में हमको जोड़ देना है, पहली बात। दूसरा, क्योंकि अदत्त व्यय हमारे लिए दायित्व है, लायबिलिटी है, इसलिए हमको इसको चिट्ठे के दायित्व पक्ष में लिखना है अदत्त व्यय। अदत्त व्यय यानी किसी भी अदत्त व्यय आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस के लिए हमको इसी रूल को फॉलो करना है। तीसरा जो समायोजन है वो है पूर्व दत्त व्यय, प्रीपेड एक्सपेंसेस, जस्ट अपोजिट अदत्त व्यय का। पूर्व दत्त व्यय, प्रीपेड एक्सपेंसेस। अभी तक हमने सेवाएं प्राप्त नहीं की हैं लेकिन पेमेंट हमने पहले कर दिया। दूसरे शब्दों में कहें तो एडवांस पेमेंट, एडवांस पेमेंट को ही हम प्रीपेड एक्सपेंसेस कहते हैं। हमने मैनेजर को अपॉइंट किया है, उससे कुछ हमको जानकारी प्राप्त करनी है, कुछ काम करवाना है, लेकिन हमने उसको पैसा पहले से ही दे दिया है। अभी वो मंथ स्टार्ट नहीं हुआ है जब से हमने उसको काम पे रखना है, यानी ये कहलाएगा प्रीपेड कमीशन। हमने एक भवन रेंट पे लिया हुआ है, अभी हमने उसको यूज करना शुरू नहीं किया है, पहले से ही हमने उसका रेंट पे कर दिया है, प्रीपेड रेंट।
प्रीपेड की अगर हम बात करें तो ये एक प्रकार से संपत्ति है हमारे लिए, यानी कि खर्च जो हमको करना है हम पहले से कर चुके हैं, हमारे लिए वो रिजर्व में पहले से ही वो खर्च हो चुका है, अब हमको उस खर्च को नहीं करना पड़ेगा। तो प्रीपेड एक्सपेंसेस यानी कि पूर्वदत्त व्यय हमारे लिए एक प्रकार से संपत्ति है, और क्योंकि करंट ईयर में अब हमको वो पेमेंट नहीं करना है, इसलिए हम किस तरह से इसको समायोजित करेंगे आइए देखते हैं। प्रीपेड एक्सपेंसेस को हमको संबंधित एक्सपेंस में से माइनस कर देना है और दूसरा हमको इसको चिट्ठे के संपत्ति पक्ष की ओर लिख देना है। किसी भी एडजस्टमेंट के लिए हमको विशेष तौर पे ध्यान रखना है कि जब हम क्रियात्मक प्रश्नों को हल करना शुरू करें तो हम बिल्कुल ध्यान में रखें कि जो एडजस्टमेंट है, जो समायोजन है, वो कम से कम दो जगह तो जरूर होंगे, तभी वो एडजस्ट होंगे। कहीं से जाएंगे, कहीं से निकलेंगे, कहीं ऐड हो जाएंगे, कहीं लेस हो जाएंगे। तो इसका ध्यान रखते हुए हमको क्रियात्मक प्रश्नों को हल करना है। अगला समायोजन उपार्जित आय यानी अप्राप्त आय, यानी ऐसी आय जिसके बदले हमने सेवाएं दे दी हैं लेकिन अभी तक वो आय हमको प्राप्त नहीं हो पाई है। उस आय के बदले हमको जो काम करना था हम कर चुके हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि हम काम कर चुके होते हैं और उसका पैसा जो होता है, उसका मूल्य जो होता है वो हमको मिला नहीं होता, लेकिन हम उसको कहीं ना कहीं अपनी डायरी में नोट कर लेते हैं कि ये पैसा मुझे मिलने वाला है, यानी हम उस पैसे को अपनी संपत्ति मान लेते हैं। जब वो मिलेगा तो मेरा ही होगा क्योंकि मैंने उस हिस्से का काम पहले हम कर चुके हैं। तो उपार्जित आय यानी एक्रूड इनकम या अप्राप्त आय, क्योंकि आपको प्राप्त होगी भविष्य में और एक प्रकार से संपत्ति है आपके लिए, इसलिए इसका समायोजन किस प्रकार करेंगे? अप्राप्त आय को हम संबंधित आय में जोड़ देंगे और दूसरा हम इसको चिट्ठे के संपत्ति पक्ष की ओर लिखेंगे। अगला समायोजन हम देखें अनुपार्जित आय यानी कि पूर्व प्राप्त आय, यानी उपार्जित आय के जस्ट अपोजिट। एडवांस में पैसे हमने ले लिए, काम अभी तक किए नहीं है और एडवांस लेके बैठ गए हैं। अब ये हमारे लिए लायबिलिटी हुई कि भाई पैसा तो हमने ले लिया है, अब उसका काम भी हमको करके देना है। दूसरी बात, पहले से पैसा हमने ले लिया है किसी वर्ष में, तो चालू वर्ष में तो अब वो हमको मिलने वाला नहीं है, यानी घट के शो होगा, वो माइनस करेंगे हम उसको।
तो यहाँ पर हम इसकी एंट्री किस तरह से करेंगे, समायोजन हम किस तरह से करेंगे? अनुपार्जित आय को हम संबंधित आय में से घटा देंगे और दूसरी बात हम इसको चिट्ठे के दायित्व पक्ष की ओर लिख देंगे। हमको सिर्फ उपार्जित आय की वैल्यू, जितना उपार्जित आय का मूल्य है सिर्फ उतना ही चिट्ठे के दायित्व पक्ष में लिखना है। अगला समायोजन हम देखें मूल्यह्रास, डेप्रिसिएशन। सीधे सीधे तौर पर कहें तो स्थायी संपत्ति के मूल्य में होने वाली कमी को मूल्यह्रास कहते हैं। आपने एक बाइक आज अगर अस्सी हजार रुपए की खरीदी है और तीन साल बाद आप उस बाइक को बेचेंगे तो क्या वो अस्सी हजार रुपए में ही बिकेगी? बिल्कुल नहीं। तो मान लीजिए कि वो बाइक आपने पचास हजार रुपए में बेची, तो अस्सी हजार और पचास हजार रुपए के बीच का जो डिफरेंस है, यही डिफरेंस कहलाता है मूल्यह्रास। यानी उस बाइक के मूल्य में जो कमी हुई है, जो स्थायी कमी हुई है, यही कमी मूल्यह्रास कहलाती है। इसी तरह एक व्यापारी अपने फर्म में बहुत सारी स्थायी संपत्तियों का प्रयोग करता है, बहुत सारी मशीनें लगाता है, फर्नीचर लगाता है, बिल्डिंग होती है उसकी। तो इस तरह की स्थायी संपत्तियों के मूल्य में जो कमी आ जाती है समय के बीतने के साथ-साथ, या दुर्घटनावश, या बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिनके कारण स्थायी संपत्तियों के मूल्य में कमी आ जाती है। यही कमी मूल्यह्रास यानी डेप्रिसिएशन कहलाती है। अब डेप्रिसिएशन क्योंकि एक प्रकार से व्यय है, तो इसको हम व्यय मानते हुए किस तरह से इसका समायोजन हम करेंगे? सबसे पहले तो मूल्यह्रास को हम संबंधित संपत्ति में से घटा देंगे। जैसे मशीन पर ह्रास है तो उसको हम मशीन में से घटा देंगे, फर्नीचर पर ह्रास है तो उसको हम फर्नीचर में से घटा देंगे, भवन पर ह्रास है तो उसको हम भवन में से घटा देंगे। और जितनी मूल्यह्रास की राशि है, आपको ध्यान में रखना है कि केवल डेप्रिसिएशन की अमाउंट, मूल्यह्रास की जितनी राशि है केवल उतनी ही राशि को हमको अप्रत्यक्ष व्यय मानते हुए लाभ हानि खाते के डेबिट साइड में लिख देना है। तो इस प्रकार से हम मूल्यह्रास यानी कि डेप्रिसिएशन को एडजस्ट कर लिए। अब अगला जो हमको समायोजन प्राप्त होता है यहाँ पर, वो होता है पूंजी पर ब्याज, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। एक व्यापारी ने फर्म में जो पूंजी लगाई है उस पर एक ब्याज सुनिश्चित कर दिया जाता है। अब ये एक प्रकार का कंपनी के द्वारा किया जाने वाला व्यय होता है। तो इसकी हम एडजस्टमेंट एंट्री किस तरह से करते हैं, कैसे हम इसको एडजस्ट करते हैं, आइए देखते हैं।
पूंजी पर ब्याज क्योंकि देय होता है तो जब हम बैलेंस शीट में दायित्व साइड में पूंजी लिखते हैं, कैपिटल लिखते हैं, तो इस पूंजी पर ब्याज को उसमें हम जोड़ देते हैं, प्लस कर देते हैं। और दूसरा, क्योंकि ये देय होता है, फर्म के द्वारा दिया जाता है, तो इसको हम लाभ हानि खाते के डेबिट साइड में इसकी एंट्री हम कर देते हैं। और इसी तरह से हम समायोजन करते हैं आहरण पर ब्याज की। आहरण के बारे में हमने पिछले कई अध्यायों में देखा कि एक व्यापार का जो स्वामी होता है वो निजी प्रयोग के लिए अगर व्यापार से किसी धनराशि को आहरित करता है यानी निकालता है, या फिर माल को निजी प्रयोग के लिए निकाल लेता है, तो वो निकाला गया माल या निकाली गई धनराशि जिसका उद्देश्य निजी प्रयोग है, आहरण कहलाती है। अब व्यापारी के द्वारा आहरित इसी राशि पर उसको फर्म को देना होता है ब्याज, यानी एक तरह से हम देखें तो ये फर्म के लिए लाभ है, उसको ब्याज प्राप्त हो रहा है। तो आइए देखते हैं कि इसको हम कैसे एडजस्ट करेंगे। तो हमको ध्यान रखना है कि आहरण पर ब्याज को हमको आहरण में ऐड कर देना है, यानी जोड़ देना है। यानी पहले जो आहरण की राशि थी वो ब्याज लगने के साथ और ज़्यादा बढ़ जाएगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात, अब क्योंकि आहरण पर जो ब्याज दिया जा रहा है उस व्यक्ति द्वारा जिसने भी फॉर्म से आहरित किया, वो फॉर्म में प्रॉफिट के रूप में आ रहा है, लाभ के रूप में आ रहा है, या हम कहें तो आय के रूप में आ रहा है। तो आय मानते हुए, लाभ मानते हुए हमको आहरण पर ब्याज की अमाउंट को विशेष रूप से ध्यान में रखना है कि केवल आहरण पर ब्याज की अमाउंट को हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिख देना है। तो ये हुआ आहरण पर ब्याज का समायोजन। अगला समायोजन हम देखते हैं अप्राप्य ऋण, अशोध्य ऋण, या जिसे हम कहते हैं डूबत ऋण, बैड डेब्ट्स, खराब देनदार डूब गए। कई बार ऐसा होता है कि हम विश्वास करके कुछ लोगों को उधार माल बेच देते हैं और एक समय निर्धारित कर दिया जाता है, ये कह दिया जाता है कि एक निश्चित समय के पश्चात जिसको भी हमने उधार माल बेचा है वो हमारी धनराशि का भुगतान कर देगा। उस समय की समाप्ति पर फिर हम उससे मांग करते हैं कि भाई हमने कुछ उधार माल आपको बेचा था, उसका पैसा दे दीजिए। एक बार नहीं करते, बार बार करते हैं, कई बार हम मांगते हैं। हम तगादे का पत्र लिखते हैं जिसके बारे में आपने वाणिज्य विषय के अंतर्गत पढ़ा, कई बार हम उसको इस तरह के पत्र लिखते हैं।
लेकिन बार बार मांगने के बाद भी जब उस व्यापारी से हमको उधार वाली राशि प्राप्त नहीं होती तो हम मान लेते हैं कि वो पैसा डूब गया, अब नहीं मिलने वाला है। हम उसको ये मान लेते हैं कि वो जो देनदार थे वो खराब देनदार थे, मांगने के बाद भी उन्होंने पैसा नहीं दिया, हमारा पैसा डूब गया। तो यही डूबा हुआ पैसा डूबत ऋण कहलाता है। ऐसा ऋण जो डूब गया यानी डूबत ऋण। अब सीधी सीधी सी बात है, सुनने से ही समझ में आ जा रहा है कि हानि है, मिलना था पैसा, उधार माल बेचे थे लेकिन मिला नहीं, डूब गया, डूबत ऋण हमने उसको मान लिया, अब मिलने वाला नहीं है, और डूबत ऋण यानी कि बैड डेट्स के रूप में हमने उसकी एंट्री अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में कर दी। अब ऐसी कंडीशन में हम इसका समायोजन, अगर डूबत ऋण तलपट में दिया है तब तो वो हमारे लिए हानि है, और आपने ट्रायल बैलेंस के अंतर्गत देखा कि हम उसको बहुत आसानी से डेबिट कर देते हैं। केवल ट्रायल बैलेंस में दिया है, एडजस्टमेंट में नहीं दिया है तो उसको हम लाभ हानि खाते के डेबिट में लिख देते हैं। लेकिन यही डूबत ऋण अगर एडजस्टमेंट में दे दिया गया है तो हम क्या करें? ऐसी कंडीशन में हमको इस डूबत ऋण को देनदार में से घटाना है, क्योंकि ये वही राशि है जो देनदारों से मिलनी चाहिए थी और अब नहीं मिलेगी, यानी उतने के देनदार हमको अब कम कर देने चाहिए। हमने एक्सपेक्ट किया था, देनदार मान लिया था और संपत्ति साइड में लिख दिया था, लेकिन अब पता चल गया कि वो राशि नहीं मिलने वाली है। तो अब हम क्या करेंगे कि संपत्ति साइड में हमने जो देनदार लिखा है उसमें से हम डूबत ऋण की राशि यानी बैड डेब्ट्स की राशि को डेटर्स में से माइनस कर देंगे, पहली बात। दूसरा एडजस्टमेंट, क्योंकि ये जो डूबत ऋण की राशि है ये फर्म के लिए लॉस है सीधा सीधा, तो लॉस मानते हुए डूबत ऋण की राशि को हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिख देना है। विशेष रूप से ध्यान में रखना है कि केवल डूबत ऋण की अमाउंट को ही हमको प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखना है। तो ये हुआ डूबत ऋण का समायोजन। अब अगर हम बात करें डूबत ऋण संचिति की, क्या होता है, कोई भी व्यापारी जब व्यापार करता है तो वो एक अनुमान लगा लेता है कि हो सकता है कि कुछ पैसा डूब जाए। अब ऐसी कंडीशन में जब एक बड़ी अमाउंट डूब जाती है तो व्यापारी की जो आर्थिक स्थिति होती है वो थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है। अब अचानक से वो कैसे मैनेज करे उतने पैसे को जो कि डूब चुके हैं, इसके लिए वो पहले से मेंटली प्रिपेयर रहता है और स्टार्टिंग से ही वो एक डूबत ऋण संचिति यानी कि provision for bad debts account maintain करता है और कुछ निश्चित धनराशि को डूबत ऋण मानते हुए उस प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स में ट्रांसफर करता जाता है। और कभी अगर ऐसी कंडीशन आ गई कि बहुत सारा पैसा डूब गया तो वो जो प्रोविजन, वो जो संचय बनाकर रखता है, फिर उसके अमाउंट से फिर वो मैनेज कर लेता है।
तो एक प्रकार से हम यही मानते हैं कि वो बैड डेब्ट्स ही है, बैड डेब्ट्स की ही अमाउंट है, और इसका ट्रीटमेंट हम बिल्कुल वैसे ही करते हैं जैसे कि हम देनदारों पर डूबत ऋण का समायोजन करते हैं। यानी इस कंडीशन में भी हमको डूबत ऋण संचिति की जो राशि होती है उसको संपत्ति साइड में हमने जो देनदार बनाया हुआ है उसमें से हम माइनस कर देते हैं और उसको हम हानि मानते हुए लाभ हानि खाते के डेबिट साइड में लिख देते हैं। अब अगला समायोजन हम देखें, देनदारों पर बट्टा, डिस्काउंट ऑन डेटर्स। कई बार ऐसा होता है कि जिनको हमने उधार माल बेचा है वो हमारे डेटर्स होते हैं, उनसे पैसा वसूल करने के लिए हम उनको कुछ डिस्काउंट दे देते हैं, कुछ बट्टा दे देते हैं, कुछ छूट दे देते हैं। अब मिलना चाहिए था हमको जो पैसा, उसमें से कुछ पैसा तो छूट में चला गया, डिस्काउंट में चला गया। तो जाहिर सी बात है कि हमने डेटर्स के रूप में जो एंट्री की है अपने बैलेंस शीट में एसेट साइड में, वो डेटर्स तो यहाँ पर अब कम हो जाएंगे। दूसरी बात, देनदारों को हमने बट्टा दिया है, हम देनदारों को बट्टा देते हैं, क्यों? क्योंकि उनसे हमको राशि प्राप्त करनी है, जिससे हमको राशि प्राप्त करनी है हमको उसको बट्टा देना होता है। तो दो चीजें यहाँ पर आती हैं, एक तो हमने जो एक्सपेक्टेड अपने डेटर्स यहाँ पर लिखे हुए थे वो कम हो जाएंगे, यानी हमको इसका समायोजन करना है संपत्ति साइड में से देनदार में से बट्टे की राशि को घटाकर, और दूसरा ये बट्टा क्योंकि व्यापार के लिए एक प्रकार का व्यय हो गया, हमने देनदारों को बट्टा दिया, ये हमारे लिए एक प्रकार का व्यय हो गया, इसलिए सिर्फ बट्टे की राशि, डिस्काउंट के अमाउंट को सिर्फ हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस मानते हुए। तो ये हमको समायोजन इस तरह से करना है देनदारों पर बट्टा। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आती है, कई बार प्रश्न में डूबत ऋण यानी बैड डेब्ट्स, उसके बाद डूबत ऋण संचय यानी कि प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स, और उसके बाद डिस्काउंट ऑन डेटर्स यानी कि देनदारों पर बट्टा, ये तीनों ही एक साथ दे दिए जाते हैं। ऐसी कंडीशन में हमको ध्यान रखना है कि इसको हम एक प्रोसेस से कैलकुलेशन इसकी हम करेंगे। सबसे पहले हम देनदारों में डूबत ऋण यानी कि बैड डेब्ट्स माइनस करेंगे, उसके बाद बैलेंस अमाउंट में से हम provision for bad debts minus करेंगे, और उसके बाद हम डिस्काउंट ऑन डेटर यानी कि देनदारों पर बट्टा माइनस करेंगे। तो इस प्रोसेस के अकॉर्डिंग ही हमको देनदारों को ट्रीट करना है यहाँ पर।
अब हम बात करते हैं लेनदारों पर बट्टा। लेनदार यानी दायित्व है हमारा, हमको पैसा किसी को देना था, उसने हमको छूट दे दी, हमको किसी को दो हजार रुपये पेमेंट करना था, यानी कि हम लेनदार हैं, उसने हमको 10% की छूट दे दी, यानी दो सौ रुपये अब हमको उसको कम पे करना है। अब हमको उसको केवल 1800, 1800 रुपये ही पे करने हैं, यानी कहीं ना कहीं हमको प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पर लाभ हो रहा है। तो एडजस्टमेंट हम कैसे करेंगे इसका? यहाँ पर हमने चिट्ठे के दायित्व यानी कि लायबिलिटी साइड में जो लेनदार यानी क्रेडिटर लिखा हुआ है, उस क्रेडिटर में से हम डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर यानी लेनदारों पर बट्टा इस अमाउंट को माइनस कर देंगे, क्योंकि चाहे देनदारों पर हो चाहे लेनदारों पर, बट्टा तो हमेशा डिडक्ट होता है, घटकर ही लिया या दिया जाता है। तो यहाँ पर हम इसको घटा देंगे, डिडक्ट कर देंगे। दूसरा समायोजन, क्योंकि हमने देखा कि हमको लाभ हो रहा है, जितना हमको पेमेंट करना था उससे कम हम पे कर रहे हैं, यानी ये हमारे लिए एक प्रकार का लाभ है और इसको लाभ मानते हुए हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यानी लाभ हानि खाते के क्रेडिट साइड में लिखेंगे। अब इन समायोजनों के बारे में तो हमने देखा कि इन समायोजनों को हम कैसे कहाँ पर प्लस या माइनस करके एडजस्ट कर लेते हैं, लेकिन इन्हीं समायोजनों के लिए हमको कई बार पंजी प्रविष्टियां भी देनी पड़ती हैं। तो आइए देखते हैं कि इन समायोजनों की पंजी प्रविष्टियां किस प्रकार दी जाती हैं। अब आइए कुछ ऐसे समायोजनों के बारे में जानें जो हालांकि समायोजन के मुख्य बिंदुओं के अंतर्गत तो नहीं दिए होते, लेकिन कई बार प्रश्नों में हमको इस तरह के पॉइंट्स दे दिए जाते हैं कि हम समझ नहीं पाते कि उनकी प्रविष्टियां हम कहाँ पर करें। जैसे कई बार दिया रहता है माल नमूने के रूप में मुफ्त दिया, स्पेसिमेन देते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि बहुत सारे व्यापारी, अ, जो किसी वस्तु का व्यापार करते हैं वो अपने वस्तु को बेचने से पहले उसके, अ, थोड़े से भाग को नमूने के रूप में फुटकर व्यापारियों के पास देते हैं, स्पेसिमेन के रूप में उनको देते हैं। ऐसी कंडीशन में हम इसका समायोजन कैसे करें? तो क्योंकि ये वही माल है जो आपने बेचने के लिए खरीदा था, क्रय किया था, तो हमको ध्यान में रखना होगा कि इसके एडजस्टमेंट के लिए हमको क्रय में से मुफ्त नमूने के रूप में दिए गए माल को यहाँ पर वापस कर देना होगा, यानी माइनस कर देना होगा। दूसरी बात, क्योंकि एक प्रकार का ये व्यय है, उससे हमको कुछ अर्निंग तो प्राप्त होने वाली नहीं है, हमने फ्री स्पेसिमेन दिया है, तो इसको हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लॉस मानते हुए लिख देना है।
दूसरा, कई बार हमको दे दिया जाता है माल का आहरण किया। आहरण पर ब्याज तो हमने आहरण के साथ देख लिया, लेकिन अगर आहरण सिर्फ दिया गया है तो हम क्या करें? निजी प्रयोग के लिए हमने माल निकाला या पैसा निकाला, आहरण कहलाया। कौन सी अमाउंट कम हुई, ये कौन सा माल कम हुआ हम कहें तो वो माल जो हमने क्रय किया था और क्रय करते समय हमने उसको व्यापार खाते यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में लिखा था। अब किसी व्यापारी के द्वारा कुछ मात्रा में आहरण कर लिए जाने पर वो क्रय किया गया माल कम हो जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में हम क्रय में से यानी कि व्यापार खाते के डेबिट साइड में हमने जो क्रय या परचेस लिखा है उसमें से हम ये आहरण की राशि को माइनस कर देंगे। और दूसरी बात हमको ध्यान में रखना है कि इसी आहरण की राशि को हमने जो दायित्व यानी कि चिट्ठे के दायित्व साइड में, लायबिलिटी साइड में, बैलेंस शीट में हमने जो लिखा है कैपिटल, उसमें से भी हमको इस आहरण की राशि को माइनस करना है। अब बात यह आती है कि ये जो चिट्ठे के दायित्व साइड में, लायबिलिटी साइड में हम कैपिटल लिखते हैं, उसमें बहुत जोड़ तोड़ होता है। उस पर हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी डालते हैं, ड्राइंग डालते हैं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग डालते हैं, प्रॉफिट या लॉस यानी कि net profit and net loss भी हमको उसी के अंदर करना होता है। तो कैसे हम उसको एक सीक्वेंस से करें, तो आपको ध्यान में रखना है यहाँ पर कि आप बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में आपने जो कैपिटल लिखा हुआ है उसके नीचे आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर है तो पहले ऐड कर देना है। यहाँ पर जो टोटल आता है इसमें से आपको drawing and interest on drawing दोनों के अमाउंट को ऐड करके फिर जो भी बैलेंस आपको कैपिटल में से और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को ऐड करने के बाद जो प्राप्त होता है उसमें से इसको हमने माइनस कर देना है। और अब जो बैलेंस मिल रहा है फिर उसमें हमको नेट प्रॉफिट या नेट लॉस प्लस या माइनस करना है। अगर नेट प्रॉफिट होता है तो यहाँ पर हमको बैलेंस में ऐड कर देना है, प्लस कर देना है, और अगर नेट लॉस होता है तो यहाँ पर हमको नेट लॉस को माइनस कर देना है। ये सारा जो कैलकुलेशन है उसको हमको बैलेंस शीट में लायबिलिटी के इनर कॉलम यानी पर्टिकुलर में ही करना है, और फाइनल जो अमाउंट आती है नेट लॉस या नेट प्रॉफिट के प्लस माइनस होने के बाद उसको हमको फिर आउटर कॉलम में लिख देना है। तो इस प्रोसेस का भी हमको ध्यान में रखना है।
अब एक पॉइंट हमको कई बार एडजस्टमेंट में देखने को मिलता है, माल चोरी हो गया, या एक बात हमको देखने को सुनने को मिलती है, माल नष्ट हो गया, आग लग गई, माल नष्ट हो गया। ऐसी कंडीशन में हमको क्या एडजस्टमेंट करने हैं? माल चोरी हो जाए या माल नष्ट हो जाए, दोनों ही कंडीशन में माल तो चला गया व्यापार से, दोनों ही कंडीशन में लॉस तो हुआ है व्यापार को। कौन सा माल कम होगा? अगर माल चोरी होता है या आग से जल जाता है तो वो माल कम होगा जो कि हमने खरीदा था बेचने के लिए, यानी जिसकी एंट्री हमने ट्रेडिंग अकाउंट यानी व्यापार खाते के डेबिट साइड में क्रय परचेस मानकर की थी। तो अब क्योंकि वो क्रय किया गया माल कम हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में हमको ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में हमने जो परचेस लिखा हुआ है उसमें से हम इस आग से नष्ट माल या फिर चोरी हुआ माल को माइनस कर देना है। दूसरी बात, क्योंकि एडजस्टमेंट है, अब आग से जल जाए चाहे चोरी हो जाए, दोनों ही कंडीशन में फर्म को लॉस तो होता है। तो इसको लॉस मानते हुए, हानि मानते हुए हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिख देना है, यानी केवल उतनी ही राशि को हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में लिखना है जितने का माल जलकर नष्ट हुआ या फिर जितने का माल चोरी हुआ। तो ये, अ, माल पर हानि के लिए एडजस्टमेंट हो गया। कई बार हमको इस तरह के एडजस्टमेंट देखने को मिलते हैं जब प्रबंधकर्ता को हमको कमीशन देना होता है, जिसे हम यहाँ पर कहते हैं मैनेजरियल कमीशन, प्रबंधकीय कमीशन की गणना। और अगर ये एडजस्टमेंट में आ जाए, ट्रायल बैलेंस में आता है, तब तो हम, अ, एक्सपेंस मान के सीधे-सीधे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिख देते हैं। लेकिन कई बार ये मैनेजरियल कमीशन हमको एक्स्ट्रा कैलकुलेट करने होते हैं, एक्स्ट्रा इनका एडजस्टमेंट हमको करना होता है। तो कैसे हम इनका एडजस्टमेंट करेंगे? एक महत्वपूर्ण बात कि ये मैनेजरियल कमीशन है, यानी एक प्रकार का व्यय है, चाहे हम मैनेजर को दें या किसी को भी दें, कमीशन यहाँ पर हम दे रहे हैं, एक प्रकार का व्यय है। तो इसको हमको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखना है। और क्योंकि ये हमको देय है, हमको देना है, एक प्रकार का हमारा दायित्व है, तो इसको हमको दायित्व मानते हुए चिट्ठे के दायित्व यानी कि लायबिलिटी पक्ष में लिखना होगा। तो ये हमने बात की मैनेजरियल कमीशन की।
अब एक बात आती है कि कई बार फर्म में, फर्म का जो व्यापारी होता है वो कोई मशीन या फर्नीचर या हम कहें तो किसी स्थायी संपत्ति को वो उधार खरीदता है, क्रेडिट परचेस करता है, और इस तरह का कोई पॉइंट अगर हमको दिख जाता है तो हमको क्या करना है। कोई भी संपत्ति जब हम उधार खरीदेंगे तो हमारे नए लेनदार बनते हैं, नए क्रेडिटर बनते हैं। दूसरी बात, चाहे संपत्ति हो या माल हो, किसी से भी जब हम उधार खरीदते हैं तो हमारे क्रेडिटर यानी कि लेनदार बन जाते हैं, या अगर पहले से हैं तो बढ़ जाते हैं। तो सीधा-सीधा एक समायोजन है कि हम इस उधार खरीदे गए मशीन या किसी भी स्थायी संपत्ति की जो राशि है उतनी राशि को हम लेनदार में ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे। यानी कि चिट्ठे के दायित्व पक्ष में हमने पहले से जिस लेनदार की या क्रेडिटर की प्रविष्टि की हुई है उसमें हम इस नई अमाउंट को, यानी जितने की हमने मशीन खरीदी या कुछ भी क्रेडिट हमने परचेस किया, इस नई अमाउंट को उसमें हम जोड़ देंगे। दूसरी बात, हम चाहे नगद खरीदें या उधार खरीदें, अगर हम कोई संपत्ति खरीदते हैं तो उससे हमारी संपत्ति में वृद्धि तो होगी। तो जो भी हमने नया खरीदा है, अगर हमने मशीन एडिशनल खरीदी है तो संपत्ति साइड में जो मशीन हमने लिखी हुई है उसमें जोड़ देंगे। फर्नीचर हमने एडिशनल खरीदा है तो हमने बैलेंस शीट के संपत्ति साइड में जो फर्नीचर लिखा हुआ है उसमें ऐड कर देंगे। और अगर पहले से नहीं है, कोई न्यू मशीनरी या कोई न्यू एसेट्स है, तो उसको अलग से हम बैलेंस शीट के एसेट साइड में शो कर देंगे। अब कई बार फर्म क्या करती है, किसी दूसरी फर्म को या किसी व्यक्ति को ऋण देती है और कई बार बाहर से ऋण लेती भी है। ये जो ऋण लिया या दिया जाता है इस पर ब्याज भी लगाया जाता है या प्राप्त होता है। यानी अगर कोई फर्म किसी दूसरी फर्म को ऋण देती है, उधार देती है, लोन देती है, तो जाहिर सी बात है कि ब्याज उसको प्राप्त होगा। ऐसी कंडीशन में अगर किसी प्रकार का समायोजन प्रश्न में दिया गया है तो कैसे हमको उसकी एंट्री करनी है, आइए देखते हैं। मान लीजिए यहाँ पर दिए गए ऋण पर ब्याज, इस तरह का वाक्य लिखा गया है, तो हमको समझ लेना है कि हमने जो ऋण दिया है उस पर हमको ब्याज प्राप्त होगा और प्राप्त ब्याज है ये मानते हुए उसको हमको लाभ हानि खाते के क्रेडिट साइड में लिख लेना है।
दूसरी बात, हमने ऋण दिया है, हमको ब्याज क्या हो रहा है यहाँ पे प्राप्त हो रहा है, आय है हमारे लिए या कहे तो संपत्ति हो गई। तो यहाँ पर हमने जो ऋण दिया है उस पर जो ब्याज प्राप्त होगा उसको हमको एक बार संपत्ति साइड में, यानी कि हमने जो बैलेंस शीट बनाई हुई है, हमने जो स्थिति विवरण बनाया हुआ है, उसके संपत्ति साइड में भी हमको लिख देना है। अब देखिए इसका जस्ट अपोजिट, प्राप्त किए गए ऋण पर ब्याज। समझना पड़ेगा इसको हमको यहाँ पे कि ये कौन सा ब्याज है। हमने जो ऋण प्राप्त किया है उस पर ब्याज, सिर्फ इतना ही सेंटेंस अगर लिखा गया है तो हमको ये समझना होगा कि जो ऋण हमने प्राप्त किया है उस पर हमको ब्याज दे होगा, यानी हमको देना होगा। यानी ये जिस ब्याज की हम बात कर रहे हैं वो हमारे लिए एक प्रकार का व्यय है और हमारे लिए एक प्रकार की लायबिलिटी है। तो व्यय मानते हुए इस ब्याज को, यानी दिए, यानी प्राप्त किए गए ऋण पर ब्याज की राशि को हमको व्यय मानते हुए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट में लिखना है और लायबिलिटी यानी कि दायित्व मानते हुए इस राशि को हमको चिट्ठे के दायित्व पक्ष में लिखना है। तो ये हमने बात की लिए गए ऋण पर ब्याज और दिए गए ऋण पर ब्याज के बारे में।